टू की शुरुआत क्वीन से होती है, जहाँ रॉयल नाइट उसको बताते हैं कि ब्लैक नाइट हर बार चार के मारने के प्लान में पानी फेंक देता है। क्वीन बोलती है, तुम नल्लों से कुछ नहीं होता, अब मैं अपनी इस शॉट से ब्लैक नाइट को मारूँगी जिससे मैंने डीमन किंग को खत्म किया था। तभी वहाँ हारूटो ब्लैक नाइट बन के आता है और रॉयल नाइट को बेहोश कर देता है। हारूटो यहाँ बहुत सारे बैरियर को तोड़ के आया था, जिसको जान के क्वीन शॉक होती है। फिर क्वीन हारूटो के ऊपर तीन मैजिक सर्कल को एक्टिवेट करके हमला करती है और उसको वाटर बॉल में कैप्चर कर लेती है, लेकिन हारूटो वाटर बॉल से बाहर आ जाता है। फिर क्वीन हारूटो के ऊपर फायर से हमला करती है, लेकिन इससे हारूटो को कुछ नहीं होता। फिर हारूटो और क्वीन की फाइट स्टार्ट होती है। लास्ट में क्वीन हारूटो से हार जाती है। फिर हारूटो क्वीन के ऊपर स्लेव कॉलर लगा देता है और बोलता है, तुम गोल्ड और चार से दूर रहना, अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हें मार दूंगा, और वहां से चला जाता है। स्लेव बनने की वजह से क्वीन रोने लगती है। फिर हारूटो फिले के पास आ जाता है। फिले बोलती है, मास्टर आपने क्वीन को जिंदा क्यों छोड़ दिया? हारूटो बोलता है, जब तक क्वीन मेरी बात मानेगी तब तक वो जिंदा रहेगी। इस बात को पांच साल बीत गए थे और इन पांच साल में क्वीन ने चार को मारने का ट्राई नहीं किया था। फिर चार हारूटो से बोलती है, मेरी एक विश है, क्या तुम इसे पूरा करोगे? और उसके कान में कुछ बोलती है। फिर हारूटो थोड़ा दूर जाता है और विंड मैजिक से एक होल ड्रिल करता है, जिसको देख के चार खुश होती है। तभी वहाँ गोल्ड और नटालिया आ जाते हैं और पूछते हैं, ये होल यहाँ कैसे आया? चार हारूटो से बोलती है, अगर तुमने इस बारे में कुछ नहीं किया तो तुम्हारा सीक्रेट रिवील हो जाएगा। तभी हारूटो ब्लैक नाइट को वहाँ समन करता है और बोलता है, ये सब इसका किया धरा है, ये होल ब्लैक नाइट के न्यू अटैक का नतीजा है। फिर ब्लैक नाइट उड़ के वहां से चला जाता है। हारूटो और गोल्ड बात करते हैं, जहां गोल्ड बोलता है, क्वीन ने पांच साल में चार के ऊपर एक भी अटैक नहीं किए और ऐसे र्यूमर है कि उसके गले में स्लेव कॉलर है। सब लोग ये बोल रहे हैं कि किसी ने क्वीन को स्लेव कॉलर पहना दिया है। फिर हारूटो बोलता है, अब सब सही हो गया है तो मैं शांति से अपनी लाइफ जी सकता हूँ, और वहां से जाने लगता है। गोल्ड बोलता है, तुम्हें समर में रॉयल कैपिटल के स्कूल जाना होगा। ये सुन के हारूटो सैड हो जाता है क्योंकि वो अपनी प्रीवियस लाइफ में स्कूल में बहुत बुली हुआ करता था। फिर गोल्ड बोलता है, तुम्हें स्कूल जाना ही होगा क्योंकि किंग ने तुम्हें खुद रिकमेंड किया है और ऐसा करने के लिए मारियाने ने किंग को बोला है और वहाँ लुइस भी होगा, लेकिन मुझे लगता है कि इन सब के पीछे क्वीन का हाथ है। हारूटो बोलता है, अगर मैं स्कूल नहीं जाऊंगा तो आपको प्रॉब्लम होगी ना? गोल्ड ने हारूटो को एडॉप्ट किया था तो हारूटो गोल्ड को प्रॉब्लम में नहीं डालना चाहता था, तो वो जाने के लिए मान जाता है। गोल्ड बोलता है, तुम रॉयल कैपिटल में अकेले रहोगे तो तुमको अपने साथ एक अटेंडेंट को भी लेके जाना होगा और तुम फ्ले को अपना अटेंडेंट बना के नहीं ले जा सकते। स्कूल जाने में अभी तीन महीने का टाइम है, तब तक तुम कोई अटेंडेंट ढूंढ लो। फिर हारूटो बोलता है, मैं जाने के लिए तो मान गया हूँ लेकिन मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, और अपने क्लोन से बोलता है, तुम मेरी जगह स्कूल चले जाओ क्योंकि तुम्हारे पास कोई मैजिक नहीं है तो तुम स्कूल के काम तो आओगे नहीं, तो वो तुम्हें निकाल देंगे, इससे डैड को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। क्लोन स्कूल जाने के लिए मना कर रहा था और डर भी रहा था, तो हारूटो बोलता है, मैं तुम्हारे ऊपर अपना बैरियर लगा दूंगा तो तुमको कुछ नहीं होगा और अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें मार दूंगा, और वैसे भी मेरे पास और भी क्लोन है। जिसके बाद क्लोन जाने के लिए मान जाता है। फिर सीन एक वुड हाउस पे आता है जिसको हारूटो ने पांच साल में शांति से रहने के लिए बनाया था।
लेकिन यहाँ चार हारूटो की शांति भंग करने आ जाती थी और एनीमे देखती थी। हारूटो बोलता है, मुझे तो लगा तुमने एनीमे देखना छोड़ दिया। चार बोलती है, मैं दिन भर स्टडी करती हूँ और पापा और मम्मी ने मुझे तुमको डिस्टर्ब करने के लिए भी मना किया है और मुझे यहाँ आने में भी टाइम लगता है। तो हारूटो बोलता है, मैं तुम्हें यहाँ टेलीपोर्ट भी कर सकता हूँ और अपने बैरियर से एक एप्पल को टेलीपोर्ट करके बताता है और बोलता है, लेकिन मैंने इसको किसी लिविंग थिंग में ट्राई नहीं किया। तो फिले बोलती है, मास्टर क्लोन कब काम आएगा? तो हारूटो टेलीपोर्टेशन विंडो से क्लोन को यहाँ आने को बोलता है। क्लोन आने से मना कर देता है और बोलता है, इतना ही है तो तुम खुद यहाँ क्यों नहीं आ जाते? क्योंकि तुमको डर लग रहा है, कहीं तुम डायमेंशन में तो नहीं फंस जाओगे। ये सुन के फिले गुस्सा होती है और विंडो से क्लोन के पास जाती है और उसको हारूटो के साइड फेंक देती है। हारूटो बोलता है, ये तो सही काम कर रहा है। और वो एक टेलीपोर्टेशन डोर बनाता है जो घर से कनेक्टेड था और क्लोन डोर से वहाँ से चला जाता है। हारूटो बोलता है, अब मुझे एक अटेंडेंट की ज़रूरत बस है। दूसरे दिन हारूटो अटेंडेंट ढूँढने बाहर जा रहा था और फिले को हारूटो पे शक हो गया था कि वो उससे कुछ छुपा रहा है। हारूटो घूमते घूमते स्केलेटन विलेज में आ जाता है। ये वो ही स्केलेटन है जिन्होंने पास्ट में हारूटो पे हमला किया था। फिर हारूटो के पास स्केलेटन का लीडर आता है जिसका नाम जॉनी है, जो हारूटो को पूरा विलेज घुमाता है। हारूटो को जॉनी हील करके अटेंडेंट बना सकता था, लेकिन जॉनी बहुत बड़बोला था तो वो इस प्लान को भी कैंसिल कर देता है। फिर हारूटो विलेज से एक लेक के पास आ जाता है जहाँ गोलम आता है जो फीमेल था, जो हारूटो को लाइक भी करता था, लेकिन वो बहुत बड़ा था तो हारूटो उसको अटेंडेंट बना के नहीं ले जा सकता था। फिर वो घर आ जाता है जहाँ फिले पूछती है, आपको अटेंडेंट क्यों चाहिए, मैं तो हूँ ना। हारूटो को गोल्ड ने फिले को अटेंडेंट बना के ले जाने के लिए मना किया था तो वो फिले से बोलता है, तुम्हें जानने की कोई जरूरत नहीं है, और वहाँ से चला जाता है। इस बात को सुन के फिले रोने लगती है। फिर सीन कट होता है और एक ब्लू ड्रैगन पे आता है जिसको कुछ एडवेंचर मार रहे थे, तो वो ड्रैगन वहाँ से उड़ के चला जाता है और थोड़े दूर जाके गिर जाता है। फिर सीन गोल्ड पे आता है जो ये बात हारूटो और फिले को बता रहा था, क्योंकि वो ड्रैगन एम्पायर से आया था और उनकी बॉर्डर के पास था, जिससे वो कभी भी उनके एरिया में आके तबाही मचा सकता था। तो गोल्ड फिले से बोलता है, तुम ड्रैगन से बात करके मामला हैंडल करो। फिले ये काम करने के लिए मना कर देती है क्योंकि वो सिर्फ हारूटो से ऑर्डर लेती थी। और दूसरी बात ये भी थी कि जब डीमन और ह्यूमन की फाइट हो रही थी तो उस ड्रैगन ने फाइट ज्वाइन नहीं की थी। हारूटो गोल्ड से बोलता है, हम लोग ये काम कर लेंगे, और वहाँ से बाहर आ जाता है जहाँ चार उन लोगों की बात सुन रही थी और बोलती है, फिले तुमको उस ड्रैगन की हेल्प करनी चाहिए। फिर सीन हारूटो और फिले पे आता है जिनको ड्रैगन की लोकेशन मिल गई थी, लेकिन ड्रैगन के पास एडवेंचरर भी आ रहे थे। फिर हारूटो ड्रैगन के पास जाता है और उसको हील करता है। जब तक फिले एडवेंचरर पे फायर से हमला करके उनको हरा देती है। ठीक होने के बाद ड्रैगन हारूटो को आइस में जमा देती है। इस बात से फिले उस ड्रैगन पे गुस्सा होती है और उसको एक घंटे तक हारूटो के कारनामे सुनाती है और बताती है कि मास्टर डीमन किंग है। हारूटो ड्रैगन से पूछता है, तुम अभी तक जिंदा कैसे हो? ड्रैगन बताती है, मैं वॉर के टाइम पे एक गुफा में छुप गई थी क्योंकि मुझे लड़ाई झगड़ा पसंद नहीं था।
गुफा में एक दिन एक आदमी आया और जाते टाइम उसकी बुक वहाँ छूट गई, जिसके बाद मैंने बुक रीड की जो मुझे बहुत पसंद आई। फिर उसके बाद मैं पास ही के विलेज की लाइब्रेरी में जाके बुक चोरी करके ले आई और बुक रीड करके अपना टाइम पास करने लगी। लेकिन गुफा में एक दिन एडवेंचरर के ग्रुप ने आके मुझ पर अटैक कर दिया, जिससे मेरी बुक जल गई तो मैं वहाँ से भाग आई। ये स्टोरी सुन के फ्ले रोने लगती है और ड्रैगन से बोलती है, तुम पेंडेमोनियम में रह सकती हो। ये स्केलेटन विलेज का न्यू नाम था जो चार ने रखा था, जिसके बाद ड्रैगन हारूटो के साथ कॉन्ट्रैक्ट बना लेती है और में चेंज हो जाती है और हारूटो उसका नाम लीजा रखता है। लीजा हारूटो से बात कर रही थी, जिससे फ्ले गुस्सा होती है और फिर हारूटो और लीजा उड़ के वहाँ से जाने लगते हैं और फ्ले दौड़ के उन लोगों का पीछा कर रही थी। हारूटो फ्ले और लीजा घर आ जाते हैं। हारूटो सबको बताता है कि लीजा ही ब्लू ड्रैगन है और पूछता है, क्या हम इसको अपने घर की मेड बना सकते हैं? गोल्ड बोलता है, जब तक लीजा घर के रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करेगी तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार और लीजा एक जैसे थे तो चार लीजा को देख के बहुत खुश होती है। फिर फ्ले लीजा को मेड वाले काम बताती है, जैसे कि प्लेट साफ़ करना, खाना बनाना और लीजा ये सब काम फ्ले से ज़्यादा अच्छा कर रही थी। फिर सब लोग लीजा के खाने की तारीफ़ कर रहे थे और फ्ले साइड में साइड बैठी थी। फिर नटालिया लीजा से पूछती है, तुम और क्या क्या काम कर सकती हो? लीजा बोलती है, मुझे बुक रीड करने का बहुत शौक है और इसी वजह से मैं बहुत अच्छे से अपना मैजिक यूज़ कर सकती हूँ। ये सब सुनने के बाद नटालिया लीजा को चार की पर्सनल मेड बना देती है। फिर दूसरे दिन लीजा चार को उठाती है, मैजिक सिखाती है, साथ में बुक रीड करती है और लास्ट में हारूटो की परमिशन लेके चार की बेस्ट फ्रेंड बन जाती है। हारूटो को अब लगता है कि लीजा उसकी अटेंडेंट बनने के लिए बेस्ट है, लेकिन अब वो लीजा को अटेंडेंट बना के नहीं ले जा सकता था क्योंकि लीजा और चार बेस्ट फ्रेंड बन गए थे। अगर वो लीजा को अपने साथ लेके चला जाएगा तो इससे चार सैड हो जाएगी। फिर हारूटो को एक आइडिया आता है, वो अपने स्कूल से घर में एक टेलीपोर्टेशन डोर ज्वाइन कर देगा, जिससे लीजा हारूटो का काम करने के बाद चार के पास आ सकती है। फिर हारूटो वीडियो गेम खेल रहा था और चार को बताता है कि वो कल से रॉयल कैपिटल के स्कूल जाने वाला है, जिसको सुनकर चार हैरान होती है और एक इमरजेंसी मीटिंग रखती है, जिसमें जॉनी, जिगान, फ्ले, लीजा होते हैं। जिगान गोलम का नाम है। चार उन लोगों को बताती है कि हारूटो स्कूल जाने वाला है, जिसको सुन के सब हैरान होते हैं। फिर चार बताती है, जब मैं स्कूल एनिमे देख रही थी और मैंने हारूटो से पूछा स्कूल कैसा होता है, तो हारूटो ने बोला स्कूल बहुत बेकार होता है और गंदा होता है और बहुत डरा हुआ था। फिर चार बताती है कि मैंने एनिमे में देखा है कि स्कूल में इविल काउंसिल होती है जो सब बच्चों को इविल बनाना चाहते हैं और उनका लीडर किंगडम की फाउंडेशन को हिलाना चाहता है, इसलिए हारूटो ब्लैक नाइट बना ताकि वो इविल लीडर को हरा पाए। तो मैं, फ्ले और लीजा कैपिटल में जाके इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करेंगे जिससे हम हारूटो की हेल्प कर पाए। जॉनी और जिगान तुम पेंडोमोनियम के लैंड को इंक्रीज करो। लीजा बोलती है इस सब के बारे में हमें मास्टर को बताना चाहिए। तो बाकी लोग बोलते हैं इतनी छोटी बात के लिए हम मास्टर को परेशान क्यों करें। लेकिन लीजा हारूटो के पास जाके ये सब बात उसको बता देती है और पूछती है मास्टर आप सच में ऐसा ही करोगे? हारूटो लीजा की फीलिंग हट नहीं करना चाहता था तो वो बोलता है हाँ ये एक सीक्रेट मिशन है और मैं चाहता हूँ कि तुम इस मिशन में मेरी हेल्प करो, क्या तुम मेरे साथ मेरी अटेंडेंट बन के रॉयल कैपिटल चलोगी? लीजा जाने के लिए मान जाती है।
दूसरे दिन हारूटो और लीजा रॉयल कैपिटल जाने वाले थे और हारूटो ने अपने मैजिक से लीजा की हॉर्न और टेल को इनविजिबल कर दिया था। लेकिन हारूटो के जाने से फ्ले सैड थी क्योंकि हारूटो लीजा को अटेंडेंट बना के ले जा रहा था, उसको नहीं। फिर सीन लाओस पे आता है और उसके पास मारियाने आती है और उसको बताती है कि हारूटो स्कूल ज्वाइन करने वाला है। लाओस और मारियाने ने किंग को बहुत बोला था कि आप हारूटो के लिए रिकमेंडेशन लेटर लिख दो और मारियाने हारूटो को पसंद भी करती थी और लाओस को देखना था कि हारूटो इतने कम लेवल का होते हुए भी इतना पावरफुल कैसे है। स्कूल में एक कल्ट है जिसका नाम चर्च ऑफ मीजा है, जो पूरे स्कूल को कंट्रोल करना चाहता है और वो डीमन की पूजा करते हैं और मीजा पूरे किंगडम में फैला है, जिसको बड़े और अमीर लोग पैसे देते हैं और क्वीन भी इस ग्रुप को पैसे दे रही है। किंग और क्वीन का रिलेशनशिप ज्यादा अच्छा नहीं चल रहा। क्वीन किंग को हटा के पूरे किंगडम को कंट्रोल करना चाहती है और इसमें मीजा कर सकता है। मारियाने बोलती है सिर्फ हारूटो ही इतना स्ट्रॉन्ग है जो चर्च ऑफ मीजा को खत्म कर सकता है। लाओस बोलता है गोल्ड के लैंड में ब्लैक नाइट नाम का एक हीरो है जो बहुत पावरफुल है, हमें उसकी हेल्प लेनी चाहिए। लाओस फिर बोलता है जब से मम्मी को किसी ने स्लीप कॉलर पहनाया है वो चेंज हो गई है और अब मुझे भी उनसे डर लगने लगा है। फिर वहाँ क्वीन आती है और मारियाने का गला पकड़ लेती है क्योंकि क्वीन को लग रहा था कि मारियाने उसकी स्लेव कॉलर को देख रही है और उसको नीचे दिखा रही है। फिर क्वीन मारियाना को छोड़ देती है और बोलती है मैं तो मजाक कर रही थी बस। और लाओस के पास आती है और उससे बोलती है गोल्ड का बेटा भी तुम्हारे साथ स्कूल में होगा तो तुम उसके फ्रेंड बन जाना और उससे ब्लैक नाइट की पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेना। लाओस डर जाता है और क्वीन की बात मान जाता है। फिर क्वीन वहां से चली जाती है। सीन हारूटो पे आता है जहां चार बोलती है हारूटो रॉयल कैपिटल जाने का टाइम हो गया है। हारूटो अपने घर से वुड हाउस आ गया था और टेलीपोर्टेशन डोर से रॉयल कैपिटल जाने वाला था। फ्ले भी हारूटो के साथ जाना चाहती थी लेकिन चार फ्ले से बोलती है हमें अपने खुद के भी काम करने हैं। फिर हारूटो लीजा टेलीपोर्टेशन डोर से जंगल में आ जाते हैं और वहां से पैदल कैपिटल तक जाने वाले थे। अगर वो उड़ के जाते तो सब लोग उन दोनों को देख लेते, लेकिन वो दोनों देखते हैं कि एक बुल कुछ ह्यूमन के पीछे दौड़ रहा है जो कार्ट में है। लीजा बोलती है वो बुल भूखा है इसलिए वो ऐसा कर रहा है। फिर हारूटो ब्लैक नाइट बन के वहां जाता है लेकिन तब तक कार्ट टूट जाती है और एक बच्चा उससे गिरने लगता है जिसको हारूटो अपने बैरियर से बचा लेता है। फिर वहां एक लड़की थी जो बुल से फाइट करने लगती है लेकिन बुल उसको उठा के फेंक देता है और उस पर फिर से अटैक करने आता है लेकिन हारूटो बुल को बेहोश कर देता है। फिर हारूटो अपने मैजिक से उस लड़की को हील कर देता है और उसके बाद वो उन लोगों की कार्ट को भी ठीक कर देता है। और वो लड़की बोलती है मैं तुम्हें बाद में इस काम के पैसे दे दूंगी। फिर हारूटो लीजा के पास आ जाता है और वो दोनों मिलके बुल को खाना खिलाते हैं। फिर बुल वहां से चला जाता है। फिर लीजा बोलती है वो लड़की मुझे थोड़ा अजीब लग रही है। फिर वो दोनों कैपिटल के गेट में आ जाते हैं जहां बहुत लंबी लाइन थी। फिर हारूटो अंदर जाके स्कूल में रजिस्टर होता है और बहुत सारे पेपर वर्क करता है और थक जाता है। फिर वो दोनों अपने हॉस्टल रूम में आ जाते हैं जहां लीजा का अलग रूम था, लेकिन हारूटो हॉस्टल में रेस्ट नहीं करता और चार और फ्ले के पास आ जाता है और फ्ले से बोलता है मुझे खाना दो, लेकिन चार बोलती है हमें कैपिटल में जाके खाना खाना चाहिए और फ्ले के कान में कुछ बोलती है जिसके बाद फ्ले भी कैपिटल जाने के लिए मान जाती है। फिर हारूटो अपने मैजिक से फ्ले के हॉर्न और टेल को भी इनविजिबल कर देता है। फिर वो लोग कैपिटल में आ जाते हैं और एक रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं। फिर चार कैपिटल का मैप निकालती है और लीजा को साउथ, फ्ले को नॉर्थ और हारुटो के साथ वेस्ट जाने को बोलती है। चार ये सब प्लानिंग कर रही थी दुश्मनों से लड़ने के लिए। फिर लीजा और फ्ले वहाँ से चले जाते हैं और चार हारुटो से बोलती है, ये हमारी डेट है। हारुटो बोलता है, चार मेरी बहन है, ये बाकी लोगों को थोड़ी ना पता है और डेट के लिए मान जाता है। फिर वो दोनों पूरा दिन घूमते हैं और कुछ आइटम खरीदते हैं, जिसके बाद फ्ले काट वाली लड़की से टकरा जाती है। हारुटो वहाँ आके उस लड़की से सॉरी बोलता है। वो लड़की बोलती है, क्या हम दोनों पहले मिल चुके हैं? क्योंकि तुम्हारा डेंजरस माना मुझे जाना पहचाना लग रहा है। हारुटो बोलता है, मेरी लेवल टू है, आपको कोई गलत फहमी हो गई होगी। और बोलता है, आप बहुत जल्दी मैं कहीं जा रही हो ना। वो लड़की बोलती है, मैं अपनी पार्ट टाइम जॉब के इंटरव्यू के लिए जा रही हूँ और वहाँ से चली जाती है। चार बोलती है, ये लड़की मुझे थोड़ा अजीब लग रही है। और इसी के साथ ये पार्ट खत्म होता है। अगर आपको इसका नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो मुझे कमेंट में बता देना। Okay bye.